बच्चों तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों आप सभी का पेपर तो हो गया है, लेकिन रिजल्ट आने से पहले कुछ ऐसे महत्वपूर्ण जो डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको कि बनवा लेना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन से ऐसे document है जिसकी ज़रूरत पड़ने वाली है document verification के दौरान। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, स्किप करने वाला ये वीडियो नहीं है, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा क्योंकि मैं एक एक document में इसमें लेके बताऊंगा कि कौन कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जिसको कि आपको बनवा के रख लेना है, ठीक है। और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक। फटाफट एक मिनट का भी समय नहीं लगेगा। चलिए आइए डॉक्यूमेंट्स के बारे में बातचीत कर लें कि कौन से ऐसे महत्वपूर्ण document हैं। तो बच्चों ये रहा कुछ ज़रूरी दस्तावेज, ठीक है। मैं नंबर वाइज एक एक करके मैं बताऊंगा और ध्यान से आप सुनते चले जाइएगा। देखिए पहले नंबर पर जो आपका document है वो है क्लास फिफ्थ का अंक तालिका, ठीक है ना, यानी कि मार्कशीट आपका चाहिए क्लास फिफ्थ का, ठीक है। और इसके बाद सेकंड नंबर पर आपका आता है टीसी, जिसे हम बोलते हैं ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। बच्चों क्या बोलते हैं इसको? Transfer certificate. तो टीसी दूसरे नंबर पर आपको बनवा लेना है, ठीक है। तीसरे नंबर पर जो document है वो है आपका आधार कार्ड, ठीक। और चौथे नंबर पर आपका जो document है वो है निवास प्रमाण पत्र, फिर इसके बाद जाति प्रमाण पत्र, इसके बाद आपका आय प्रमाण पत्र। आय, जाति, निवास, ये तीनों आप तो बनवा के रख लीजिए अभी से, ठीक है। इसके बाद अगला जो document है वह है विकलांग प्रमाण पत्र, ठीक है। विकलांग प्रमाण पत्र, देखिए विकलांग प्रमाण पत्र सभी के लिए नहीं है, यह वैसे कैंडिडेट हैं जिन जो कि पीएच कैटेगरी में फॉर्म अप्लाई किए होंगे उनके लिए ये है आपका विकलांग प्रमाण पत्र, सभी को नहीं बनवाना है, ध्यान दीजिएगा। अगला जो document है वो है आपका चिकित्सा प्रमाण पत्र। चिकित्सा प्रमाण पत्र सभी बच्चों को बनाना है क्योंकि ये मेडिकल सर्टिफिकेट होता है, लगभग सभी बच्चों से ये मांगा जाता है, तो मेडिकल सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिएगा। हाँ मैं एक बार और बता दे रहा हूँ, ये जो विकलांग प्रमाण पत्र है ये सभी को नहीं बनवा बनवाना है, जो ऐसे बच्चे जो पीएच कैटेगरी में फॉर्म भरे होंगे, ठीक है, उनके लिए ये है, ठीक। इसके बाद आपका शपथ पत्र जो होता है उसको भी आप बनवा लेंगे। अगला जो document है वो है कक्षा तीन और चार की अंक तालिका। जी हाँ बच्चों, तीन, चार और पाँच, इन तीनों का आपको अंक तालिका चाहिए ही चाहिए, ठीक है। इसके बाद आपका पासपोर्ट साइज फोटो दस से बारह कॉपी, ठीक है, ये बनवा के आप रख लीजिएगा। तो यही कुछ महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स हैं मेरे प्यारे बच्चों जिसको कि मैं बता दिया। फटाफट इन सभी दस्तावेज को आप बनवा लीजिए और ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो को पाने के लिए चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you and जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों।